In association with Bhushan Jewellers, Solan.
राजधानी शिमला में कोरोना के लगातार मामले बढ़ रहे हैं। ऐसे में अब कोविड पॉजिटिव मरीजों को अस्पताल ले जाने और लाने के लिए एम्बुलेंस नहीं मिल रही है। ऐसे लोगों की मदद के लिए बेला बॉबी सरकार ने अपनी संस्था ऑलमाइटी ब्लेसिंग की ओर से निशुल्क एम्बुलेंस सेवा शुरू की है और इसके लिए टोल फ्री नंबर नौ चार पाँच नौ नौ शून्य शून्य एक शून्य आठ जारी किया है, जहां पर कॉल करने पर एम्बुलेंस घर तक जाकर पॉजिटिव मरीजों को अस्पताल तक छोड़ेगी। ये सेवा केवल शिमला नगर निगम के क्षेत्रों के लिए ही शुरू की गई है। सर्वजीत सिंह बॉबी का कहना है कि कोरोना के मामले हर रोज बढ़ रहे हैं। इस महामारी से निपटने का काम केवल सरकार का ही नहीं है, बल्कि ये सभी लोगों का दायित्व है। संस्था द्वारा कैंसर मरीजों के लिए पहले से ही तीन एम्बुलेंस और डेड बॉडी वैन भी चलाई गई है। वहीं अब कोरोना मरीजों के लिए अलग से एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है।
घंटे है ऐसे वक्त में एम्बुलेंस भी।
जैसे कि सभी देख रहे हैं कि केसेस बढ़ते जा रहे हैं और हम हर सारी जिम्मेवारी सरकार पर डाल रहे हैं। हमारी अपनी भी कुछ जिम्मेवारियां हैं। मैं पिछले कुछ दिनों से ये महसूस कर रहा था तो 108 में बहुत ज़्यादा वर्कलोड पड़ गया हुआ है और इस वक्त हमारे घरों में आग लगी है। तो जब घर में आग लगती है तो सभी का काम होता है कि उस आग को बुझाया जाए। तो हमारा भी ये छोटा सा प्रयास है कि हम अपने एक कैंसर के पेशेंट्स वाली जो एम्बुलेंस चला रहे हैं, टोटल तो हम तीन गाड़ियाँ चला रहे हैं, उनमें से एक गाड़ी को हमने आज डेडिकेट कर दिया है कोविड पेशेंट्स के लिए, पिक एंड ड्रॉप पूरे शिमला के एमसी एरिया के लिए। वो 24 घंटे ये सेवा देगी और उन मरीज़ों को घर से हॉस्पिटल और हॉस्पिटल से घर जो कोविड में है उनको छोड़ेगी। मैं दोबारा बता दूं, हॉस्पिटल तक छोड़ना और हॉस्पिटल से घर सिर्फ कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स को, ये नेगेटिव पेशेंट्स को नहीं छोड़ेगी, लेकिन ये सेवा 24 घंटे चलेगी।
कोरोना कर्फ्यू के साथ साथ कोविड प्रोटोकाॅल को सख्ती के साथ लागू करवाने के लिए सिरमौर जिला मुख्यालय nahan में जिला की एएसपी बबीता राणा लगातार मोर्चा संभाले हुए हैं। प्रतिदिन फील्ड में उतरकर एएसपी नियम तोड़ने वाले लोगों पर सख्ती के साथ कार्यवाही को अमल में ला रही है। वीरवार को एएसपी के नेतृत्व में पुलिस टीम ने nahan शहर में जगह जगह कोविड प्रोटोकाॅल के साथ साथ कोरोना कर्फ्यू नियमों की अवहेलना करने वालों के खिलाफ कार्यवाही अमल में लाई। पुलिस टीम ने कोविड प्रोटोकाॅल को फॉलो न करने वाले कई लोगों के चालान किए। एएसपी ने स्पष्ट किया कि नियम तोड़ने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्यवाही अमल में लाई जा रही है।
भाजपा प्रदेश के मुख्य प्रवक्ता रणधीर शर्मा ने कहा कि भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा द्वारा कांग्रेस पार्टी की अंतरिम अध्यक्षा सोनिया गांधी को लिखे पत्र से कांग्रेसी नेताओं की पोल खुल गई है। उन्होंने कहा कि जगत प्रकाश नड्डा के इस पत्र से कांग्रेसी नेताओं की संवेदनहीनता, नकारात्मकता, दृष्टिकोण व संकुचित मानसिकता उजागर हुई है। पत्र के माध्यम से सोनिया गांधी को एहसास करवाया गया है कि इस कांग्रेस पार्टी के नेता कोरोना महामारी के इस संकट काल में भी गैर जिम्मेदाराना बयानबाजी जनता के बीच हास्य का पात्र बन रहे हैं। रणधीर शर्मा ने कहा कि भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कोविड वैक्सीन पर कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व पर और कांग्रेसी सरकार के दोहरेपन पर कांग्रेस पार्टी को आड़े हाथ लिया है।
राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री जगत प्रकाश नड्डा जी ने कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी को जो पत्र लिखा है, उससे कांग्रेस पार्टी के नेताओं की संवेदनहीनता, नकारात्मक सोच और संकुचित मानसिकता की पोल खुल गई है। इस पत्र के माध्यम से सोनिया गांधी जी को यह एहसास करवाया गया है कि किस तरह से उस उनकी पार्टी के नेता गैर जिम्मेदाराना बयानबाजी करके जनता के बीच हास्य का पात्र बन रहे हैं। पत्र में कहा गया है कि उस पार्टी के नेताओं ने जनता को वैक्सीनेशन को लेकर भ्रमित किया है। जो वैक्सीनेशन हमारे देश के वैज्ञानिकों ने बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार की, उसको भारतीय जनता पार्टी की या मोदी जी की वैक्सीन बताकर जिस तरह से मजाक उड़ाने का प्रयास किया गया, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी कांग्रेसी नेताओं की कड़ी निंदा करती।
कोरोना वायरस की दूसरी लहर हिमाचल प्रदेश में कोहराम मचा रही है। मई महीने में हालात काफी बिगड़ चुके हैं। पिछले 11 दिन में प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केस डबल हो गए हैं। हर दिन कोरोना के 4 से पाँच हजार संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। वहीं 50 से ज्यादा लोग इस महामारी से दम तोड़ रहे हैं। राज्य में कोरोना महामारी से मरने वालों का आंकड़ा 2000 पार कर चुका है। प्रदेश के चार जिलों कांगड़ा, मंडी, शिमला और सोलन में सबसे बुरा हाल है। पूरे प्रदेश के 60 फीसदी मरीज इन्हीं जिलों में हैं। एक से 12 मई तक प्रदेश में कुल एक लाख सत्तावन हजार नौ सौ इकतालीस सैंपलों की जांच हुई है, जिनमें तैंतालीस हजार छह सौ अट्ठानवे संक्रमित मामले सामने आए हैं, जबकि पाँच सौ तैंतालीस कोरोना मरीजों की मौत हुई है। ऐसे में प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दर अट्ठाईस दशमलव छह छह फीसदी पहुंच गई है। एक मई तक राज्य में सक्रिय मामलों की संख्या उन्नीस हजार नौ सौ अट्ठाईस थी, जो अब बढ़कर अठतीस हजार नौ सौ चौवन पहुंच गई है।
कोरोना मरीजों का अब आयुर्वेद पद्धति से भी इलाज किया जाएगा। nahan में जिला प्रशासन द्वारा शहर के कोरोना संक्रमित दो वार्ड आयुर्वेद विभाग को सौंपे गए हैं। दरअसल कोरोना के पहले फेज में भी देखने को मिला था कि सिरमौर जिला में आयुर्वेद की दवाइयां कोरोना संक्रमितों के इलाज में मददगार साबित हुई थी। कोविड 19 आयुष अस्पताल nahan में कोरोना संक्रमित लोगों के इलाज के लिए आयुर्वेद विभाग के पास दवाइयों की खेप पहुंच गई है, जिससे अब चयनित वार्ड के कोरोना संक्रमित लोगों का उपचार शुरू किया जा रहा है। कोविड 19 आयुष अस्पताल nahan के वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर प्रमोद पारिक ने बताया कि संक्रमित लोगों के इलाज के लिए विभाग के पास सत्रह किस्म की दवाइयां पहुंची है, जिसके जरिए कोरोना संक्रमितों का इलाज किया जाएगा।
जैसा कि हम सब लोग जानते ही हैं कि जो कोरोना की पिछली लहर थी, तो जो पिछले वर्ष जो कोरोना का प्रकोप था, उस समय आयुर्वेदिक औषधियां, जिसमें आयुर्वेदिक इम्यूनिटी बढ़ाने वाला क्वाथ, इसके अतिरिक्त संशमनी वटी, आर्सेनिक एल्बम और अणु तेल, ये पूरे जिले भर में जो कोविड के पॉजिटिव पेशेंट्स थे उनको बांटा गया था और उसके बहुत ही अच्छे परिणाम देखने को मिले। और उसी से उत्साहित होकर के इस बार भी चूंकि कोरोना की द्वितीय लहर बहुत व्यापक रूप से है, तो उसको देखते हुए जिला प्रशासन के सहयोग से, जिला प्रशासन के निर्देश से आयुष विभाग ने ये तय किया है कि जो हमारा nahan शहर है, इसके दो वार्डों में हम आयुर्वेदिक औषधियां, जो अब सेकंड फेज की दवाइयां हैं, जिसमें आयुष 64, संजीवनी वटी, त्रिभुवन कीर्ति, बहुत सारी टैबलेट्स हैं, बहुत सारे बहुत तरह के पाउडर्स हैं जो इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और जो बीमार हैं उनकी जो माइल्ड से मॉडरेट सिम्टम्स हैं उनको भी फायदा पहुंचाने में सक्षम हैं। तो ये सारी औषधियां हम दो वार्डों में, हमारी डॉक्टर्स की टीम होगी, उसमें फार्मासिस्ट होंगे, नर्सेज के सहयोग से हम वो दवाई डोर टू डोर उन बीमारों से संपर्क करके उनको किस प्रकार के लक्षण हैं, तो जो दवाइयां हमारे पास आयुष की गाइडलाइन के अनुसार उपलब्ध है, उन्हीं औषधियों में से उस पेशेंट से लक्षण आदि पता करके और उसी के हिसाब से उनको दवाइयां दी जाएगी। जैसा कि जिला प्रशासन के द्वारा जो हमको सूची उपलब्ध होगी बीमारों की, उन सब से हम पहले टेलीफोनिकली संपर्क करेंगे, उनका पता लेंगे, फिर उनसे हम फोन के ऊपर बातचीत करके फिर उनके दरवाजे पे जा करके और उनका जो भी देखभाल होगी, जो भी आवश्यक होगा वो हम सब करेंगे। उसमें हमारे विशेषज्ञ डॉक्टर्स भी इन्वॉल्व होंगे और साथ ही हमारे फार्मासिस्ट और नर्सेज, पूरा स्टाफ इन्वॉल्व होकर के।
उपायुक्त शिमला आदित्य नेगी ने जिला में फल व सब्जी विक्रेताओं को निर्धारित मूल्य से अधिक लाभांश न वसूलने तथा मूल्य सूची लगाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि इस संबंध में अवहेलना करने वाले के विरुद्ध उचित कार्यवाही अमल में लाई जाएगी। उन्होंने जिला नियंत्रक खाद्य एवं आपूर्ति को निरीक्षण और जांच के आदेश भी दिए। उन्होंने बताया, जिला खाद्य नियंत्रक एवं निरीक्षकों के दल द्वारा आज इस संदर्भ में जिला के रोहड़ू, ठियोग और शिमला के टूटू, बालूगंज और नाबा क्षेत्र में औचक निरीक्षण व जांच कार्य किया गया। वीरवार को चौवालीस निरीक्षण किए गए तथा निर्धारित लाभांश से अधिक दाम वसूलने और मूल्य सूची न लगाने पर 10 दुकानदारों के विरुद्ध कार्यवाही अमल में लाई गई तथा दबिश के तहत उल्लंघन करने वाले इन दुकानदारों से दो क्विंटल इक्यानवे किलो फल व सब्जी और ढाई किलो चिकन जब्त किया गया। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिला में कोरोना संक्रमण से जूझ रहे लोगों की सेवा के लिए विभिन्न संस्थाएं और लोग आगे आए हैं। बुधवार को दिल्ली की प्रतिष्ठित सामाजिक संस्था ह्यूमैनिटी वेलफेयर काउंसिलिंग द्वारा कोरोना आपदा को देखते हुए ग्राम पंचायत पलासला के मोहडा, पपलाह, डलोह, मुडगर, करलोटी के जरूरतमंद परिवारों को राशन किट वितरित की। संस्था के संचालक सूर्य प्रताप सिंह ने बताया कि अगले सात दिनों तक राशन वितरित किया जाएगा। इसमें असमर्थ, असहाय एवं जरूरतमंद परिवार तथा कोरोना से ग्रसित लोगों को राशन दिया जाएगा। वीरवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कपहाड़ा मंडल के स्वयंसेवकों ने अपने सामूहिक सहयोग से क्षेत्र के छिलारन गांव के 21 कोरोना से पीड़ित परिवारों को मुफ्त खाद्य सामग्री उपलब्ध करवाई, साथ ही सभी के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की। सत्तर लाख से अधिक की आबादी वाले हिमाचल प्रदेश को केंद्र सरकार ने मात्र 11,500 रेमडेसिविर इंजेक्शन ही मिल पाए हैं, जबकि प्रदेश के लिए 24,000 इंजेक्शन अलॉट किए गए हैं। वहीं वेंटिलेटर की बात की जाए तो अभी तक केंद्र ने प्रदेश सरकार को 750 वेंटिलेटर दिए हैं, जिनमें से राज्य सरकार चार सौ पचानवे ही इंस्टॉल कर पाई है, जबकि 255 को इंस्टॉलेशन का इंतजार है। आरटीआई कार्यकर्ता सुजीत स्वामी के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने सूचना का अधिकार कानून के तहत मांगी गई जानकारी के जवाब में ये डाटा उपलब्ध करवाया है। जिला सिरमौर में कोरोना संक्रमण के तीन सौ तिरसठ मामले सामने आए हैं, जिसमें 210 paonta sahib के बताए जा रहे हैं, जिसमें रैपिड सैंपल भी शामिल है। अगर हम जिला सिरमौर में संक्रमण की बात करें तो 12 मई को तीन सौ तिरसठ संक्रमण के मामले सामने आए हैं, जिसमें आरटीपीसीआर paonta sahib के एक सौ अड़सठ बताए जा रहे हैं, जबकि 42 रैपिड टेस्ट भी पॉजिटिव आए हैं। कुल मिलाकर paonta sahib में 210 के करीब कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। कितने हुए ठीक, वहीं स्वास्थ्य विभाग जानकारी के अनुसार एक सौ उनसठ लोग कोरोना संक्रमण को मात देकर वापस अपने घरों में परिवार के बीच लौटे हैं।
शहरी क्षेत्रों में उचित साफ सफाई बनाए रखने में अपनी महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान करने वाले शहरी स्थानीय निकायों, नगर निगमों, नगर पालिकाओं, नगर परिषदों तथा नगर पंचायतों में कार्यरत सभी सफाई कर्मचारियों को अप्रैल, मई तथा जून 2021 के लिए प्रति माह 2000 रुपए की प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने ये घोषणा आज यहां शिमला से की। शहरी स्थानीय निकायों के निर्वाचित प्रतिनिधियों को वर्चुअल माध्यम से संबोधित करते हुए की। मुख्यमंत्री ने शहरी स्थानीय निकायों के प्रतिनिधियों से उनके संबंधित क्षेत्रों में कोविड 19 वायरस के कारण होम आइसोलेशन में रह रहे व्यक्तियों के परिवार के सदस्यों के साथ निरंतर संपर्क बनाए रखने का आग्रह किया, ताकि उन्हें उचित चिकित्सा परामर्श तथा उपचार प्राप्त हो व उन्हें किसी परेशानी का सामना न करना पड़े।
पिया तोरा कैसा अभिमान, पिया तोरा।
बीती यादों से नाता सहेजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब तो उनसे संभलना सीखा,
पिया तोरा कैसा अभिमान,
उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा।
पिया
घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।